हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert triple six पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करेंगे मैं उसमें बताने वाली हूँ कि आप दोनों की current deep feelings क्या हैं, ठीक है। आप क्या सोच रहे हो, आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं, ये हम सारी चीज़ें देखने वाले हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं रीडिंग को। रीडिंग में जाने से पहले छोटी सी जानकारी, अगर आपको personal reading चाहिए बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, कहीं सोचने की ज़रूरत नहीं है। स्क्रीन पे एक नंबर आ रहा है, मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, बस इतना ही कहूँगी, कहीं सोचने की ज़रूरत नहीं है, डिटेल रीडिंग होती है, ठीक है। इसके अलावा इंस्टाग्राम चलाते हैं, फेसबुक चलाते हैं, तो यस मुझे वहाँ पे आ, सर्च करिए, मिल जाऊंगी। Tarot expert triple six मेरे चैनल का नाम है और मेरा नाम पूनम शर्मा है, ठीक है। Welcome back guys. Okay, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। आज की रीडिंग में देखने वाली हूँ कि आपकी एनर्जीज़ यानी कि आपकी current feelings क्या हैं और आपके पार्टनर की current feelings क्या हैं। आप दोनों नेक्स्ट क्या करने वाले हो, मतलब आपका तो आप एक्शन जानते हो, बट आपके पार्टनर की तरफ से next action क्या हो सकता है रिश्ते में, वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो आप जो है अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए। ओके, मैं शफल कर लेती हूँ गाइस। ऑल राइट, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर, मेरे सबसे पहले व्यूअर्स जो देख रहे हैं उनकी एनर्जी बताइए, रिश्ते में वो क्या सोच रहे हैं, और फिर आपके पार्टनर की एनर्जी देखते हैं। ऑल राइट, चलिए स्टार्ट करते हैं guys. Wait a second, I am using this deck. Okay, angels हमें गाइड करें, बताएं रिश्तों को लेकर मेरे व्यूअर्स की क्या एनर्जी है, जो देख रहे हैं उनकी एनर्जीज बताइए, क्या एनर्जीज में है वो। ऑल राइट, इस तरह से निकालेंगे हम कार्ड्स को। आपकी एनर्जी देख रहे हैं, हॉस्टिलिटीज़ आपके लिए आया है नंबर ट्वेंटी सिक्स। ओके, आपकी एज हो सकती है, नंबर थर्टी सिक्स भी हो सकती है, और बॉटम वाली एनर्जी यहाँ पे है number thirty one. Okay, door to value. हम्म, तो सबसे पहले आपके बारे में ही मैं डिस्कस कर लेती हूँ, फिर उसके बाद मैं और कार्ड निकालूंगी गाइस। तो यहाँ पे नंबर तो बता दी मैंने, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपकी, आपके <clears throat> partner की डेट ऑफ बर्थ में आते होंगे, एज होगी। यहाँ पे आपकी क्या एनर्जीज़ हैं, आप खुद की खुशियों के लिए स्टैंड लेना चाहते हो। मुझे ऐसा लगता है जिनके बारे में आप बात कर रहे हो ना, जिस शख्स के बारे में, उससे आप अट्रैक्शन में बहुत हो, ठीक है। आपके क्रश भी हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। तो आपकी एनर्जी क्या है गाइज, आपकी एनर्जी मुझे यही लग रही है कि आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट अट्रैक्शन में हो, प्यार है आपको, ठीक है। आपके दिल में बहुत सारी आशाएँ हैं इनको लेकर, ठीक है। तो आप जैसे कहते हैं ना कि अपनी वैल्यू बढ़ाना चाहते हो, या फिर जैसे कहते हैं ना इनसे शुरुआत करना चाहते हो, और इसी बात के लिए आप जैसे कहते हैं ना अपने पैरों पर खड़ा होना, करियर को अच्छा करना, ठीक है, मतलब अपनी ग्रोथ को भी चाहते हो और इनसे एक नई शुरुआत भी चाहते हो, ठीक है, क्योंकि इनके अलावा आपको दुनिया में कोई अच्छा नहीं लगता, ठीक है। मुझे मेरे व्यूअर्स की एनर्जी लग रही है, ठीक है। आप अगर सोचते भी हैं एक आध बार कि यस मैं किसी और के बारे में सोचूं, तो आपका मन कहीं और नहीं जाता, ठीक है। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आपके मन में सिर्फ एक ही इंसान है और डेफिनेटली आप जैसे कहते हैं ना अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट रिलेशनशिप को देना चाहते हो, इसीलिए हॉस्टिलिटीज़ का कार्ड है। आप अपनी तरफ से भर भरसक प्रयास करना चाहते हो, मतलब फुल जोर लगा दोगे कि आप इस रिलेशनशिप में एक नई शुरुआत हो, ठीक है। इस तरह से आपकी एनर्जी है। चलिए और देखते हैं आपके पार्टनर की क्या है एनर्जीज। शफल कर लेते हैं गाइस। ओके, आपको रीडिंग मैच करती है ज़रूर बताइएगा, ठीक है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा छोटे रूप में या एक दो लाइन में कि आपकी क्या सिचुएशन बनी हुई है। ओके, आपके पार्टनर की एनर्जी को देख लेते हैं, वो क्या सोच रहे हैं रिश्ते में, यूनिवर्स हमें बताएं। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर क्या सोच रहे हैं। All right, so we have patience, number sixteen, ये एज हो सकती है, फिर important number, number fifty two. Okay, और बॉटम वाला कार्ड है हमारे पास। देखिए यहाँ पे भी एक डोर टू वैल्यू है और यहाँ पे देखिए डोर टू रोमांस है। वाह गाइस, बहुत अच्छी एनर्जी है। नंबर थर्टी थर्टी थ्री है हमारे पास, ठीक है। तो ऐसा लगता है कि कुछ लोगों के जो पार्टनर है, मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं, ठीक है। आपके जो पार्टनर है कहीं ना कहीं अपने अनकंसीडर्ड ऑप्शंस को चेक करें, क्योंकि इनको डर लगता है, ठीक है, क्योंकि ये इमोशनली तो आपसे अटैच है, बट जैसे कहते हैं ना किसी के कहने पे या दबाव में ये कहीं ना कहीं और भी ऑप्शन को देख रहे हैं, ठीक है। ऐसा लगता है कि आपके अलावा भी इनके पास ऑप्शन की कमी नहीं है, ठीक है। आप चाहते हो आपसे अट्रैक्शन है, यस, यह आप भी जो है इनसे अट्रैक्टिव हो, ठीक है। ये इमोशनली आपके लिए बहुत ज़्यादा अटैचमेंट फील करते हैं और चाहते हैं कि आप एक रोमांटिक शुरुआत करो, ठीक है। इनके कार्ड्स में देखिए डर मुझे नज़र आ रहा है, इमोशंस नज़र आ रहे हैं, ठीक है। और आप जो है कहीं ना कहीं आप इस रिश्ते को एक जैसे ऐसी शुरुआत चाहते हो जहाँ पे एक वैल्यूएबल शुरुआत हो, ठीक है। इस रिश्ते की वैल्यू करते हो आप शुरुआत करना चाहते हो। ये इंसान जो है आपसे रोमांटिक शुरुआत करना चाहते हैं, तो शुरुआत तो दोनों के अंदर ही है, ठीक है। सेम सा कार्ड है, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप भी चाहते हो कि इस रिलेशनशिप पे एक नई शुरुआत हो, आपके पार्टनर भी चाहते हैं कि इस रिलेशनशिप में नई शुरुआत हो, ठीक है। इस तरह की एनर्जी है, बट येस इनके पास ऑप्शन है, अपने अदर ऑप्शंस को भी चेक करें। गाइज आपको दिख रहे हैं कार्ड, ओके, ये तो है आपकी एनर्जी, ये आपके पार्टनर की एनर्जी। ऑलराइट, चलिए आगे बढ़ते हैं। और क्या सोच रहे हैं रिश्ते को लेकर, यूनिवर्स हमें गाइड कर रहे हैं। <clears throat> एंजल्स हमें बताएं रिश्ते को लेकर और क्या चल रहा है। एंजल्स हमें बताएं रिश्ते को लेकर दोनों के मनों में क्या चल रहा है, मेरे व्यूअर्स के मन में क्या चल रहा है रिश्ते को लेकर। ऑलराइट, चलिए व्यूअर्स की बात कर लेते हैं। जो मेरे व्यूअर्स दिख रहे हैं उनके मन में क्या चल रहा है। Treasure island, wow guys, number nine है और number six not for you और number number fifty two. Okay, तो मैं आपकी भी एनर्जी निकालूंगी, दोनों की एनर्जी को चेक करेंगे, ठीक है। ये आपके रिश्ते में क्या सोच रहे हो आप, अब मैं आपके पार्टनर की एनर्जीज़ को निकाल रही हूँ, वो क्या सोच रहे हैं रिश्ते को लेकर, आपसे जो इनका रिलेशनशिप है उसको लेकर ये क्या सोच रहे हैं। ऑल राइट, आपके पार्टनर की भी देख लेते हैं क्या सोच रहे हैं। Peace, okay, fork in the road, number twenty three, thirteen, sorry bottom वाला कार्ड लेना है हमको, ये वाला number fourteen, okay, thirteen fourteen दोनों ही हैं, ठीक है। तो आप दोनों की जो एनर्जीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है उसमें मुझे देखिए ऐसा लग रहा है, वेट सेकेंड, हम्म, ओके <clears throat> सबसे पहले आपकी बात कर लेते हैं। तो नंबर नाइन है, सिक्स है और यहाँ पे फिफ्टी टू, ठीक है। सिक्स नाइन का कॉम्बिनेशन वैसे भी बहुत अच्छा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप जो है इनको अपनी खुशियों का खजाना मान रहे हो, ठीक है। आप जितनी बार भी मिले हो इस इंसान से ऐसा कुछ फील हुआ है जो कि बिल्कुल अल्टीमेट हैप्पीनेस को बता रहे हैं, ठीक है। आप मेरे जो व्यूअर्स देख रहे हैं कहीं ना कहीं आप तीनों कार्ड जो है मैंने आपके रिश्ते में, आप क्या सोच रहे हो इनके रिश्ते में वो मैं बता रही हूँ। तो रिश्ते को लेकर आप जैसे कहते हैं ना, ये रिश्ता आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और जैसे कि मैंने मैंने वैल्यू की बात कही थी, आप इस रिश्ते को बहुत इंपॉर्टेंट देते हो क्योंकि जब भी आप इस इंसान से मिले हो आपको एक अजीब सी खुशी मिली है, अजीब सा फीलिंग आई है, ठीक है। लेकिन आपको लगता है कि इस रिश्ते का कोई भविष्य नहीं है, ठीक है। ये इंसान आपके लिए बना ही नहीं, इनको ये लगता है, आपको ये लगता है, ठीक है। ये इंसान जो है आपके लिए बना ही नहीं, ठीक है। ये चीज़ें मेंट तो हो सकती है लेकिन बहुत आगे तक नहीं जाएगी, ठीक है। आपको ये लगता है कि इस रिश्ते का भविष्य फ़िलहाल के लिए कुछ भी नहीं है, ठीक है। जब तक कुछ बड़ा नहीं हो जाए कुछ भी नहीं हो सकता। तो आप रिश्ते को है ना मेंड करना चाहते हो, ठीक है। यानी कि जो भी लड़ाई झगड़ा या जो भी आप दोनों में चल रहा है उसको आप सॉर्ट आउट करके आप आगे तक की सोच रहे हो, ठीक है। इनके साथ आप जीवन भर रहना चाहते हो, ऐसा मैं आपके बारे में देख रही हूँ। पर जैसे कहते हैं ना कि आपके दिमाग में यह है कि इस रिश्ते का कोई भविष्य नहीं है, आप इनके नहीं हो, ठीक है। इस तरह से आपको महसूस होता है। आप बताइएगा रीडिंग कहाँ तक मैच हो रही है आपसे। <clears throat> जनरल है, जितना आपसे मैच करे उतना लीजिएगा। यहाँ पे कुछ बातें ऐसी भी होगी जो किसी और के लिए मैसेज होगा, तो ऐसा मत सोचिए कि पूरी रीडिंग ही नहीं मैच हो रही है हमारी, तो ठीक है, इस तरह से नहीं करना है। और अगर ऐसा है वाकई में तो फिर आप किसी और रीडिंग को देख सकते हो, ठीक है। टाइमलेस है मेरी रीडिंग, कोई भी देख सकते हो, ठीक है। अगर यह किसी और का चैनल पसंद है तो वो भी देख सकते हो गाइज। सारे टैरो कार्ड रीडर बहुत अच्छे हैं मेरी जान में, ठीक है, लेकिन सबका अपना अपना मेथड होता है। आज मैं मेरा मेथड बता रही हूँ आपको, ठीक है। पसंद आए तो ठीक है, नहीं आए तो ठीक है, इट्स ओके. तो गाइज यहाँ पे देखिए आपके पार्टनर क्या है, आपके पार्टनर क्या कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं रिश्ते को लेकर। इनको इस रिश्ते से बहुत बहुत साफ साफ दिखाई देता है इस रिश्ते में, इनको क्लियर विज़न है, ठीक है। ये कहीं कुछ गलत नहीं सोच रहे, इनको पीस महसूस होता है। बट गलत यहाँ पे है कि एक फॉक इन द रोड, यानी कि अभी भी कन्फ्यूजन में है। इनके क्रॉस रोड पे खड़े होकर आपके बारे में सोचते हैं किस ओर जाऊँ, एक रास्ता है जो कि आपकी ओर जाता है, एक रास्ता कहीं ना कहीं किसी और जाता है, ठीक है। मैं नहीं जानती कौन सी और, <laughs> लेकिन हाँ एक रास्ता डेफिनेटली आपके लिए जाता है, ठीक है। लेकिन दो ऑप्शन हो सकते हैं, परिवार वाले हो सकते हैं, इनके कुछ भी दूसरा रास्ता कहीं भी जाता हो, बट ये कन्फ्यूजन में है। क्रॉस रोड पे खड़े होके कई बार सोचा करते हैं कि क्या करूँ, कहाँ जाऊँ, कैसे जाऊँ, क्या डिसीजन लूँ, ठीक है। इस तरह की कन्फ्यूजन वाली स्थिति बनी हुई है। जो ये जो आपको दिखाते हैं वो सच नहीं है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं हो सकता है कि आपको दिखाते कुछ और हैं, अंदर कुछ और है, ठीक है। तो ये जो कहते हैं ना उसका मतलब जैसे कहते हैं ना <laughs> उस बात पे शायद हो सकता है कि अभी मुखौटा ओढ़ के कहते हैं, ठीक है, यानी कि दिखाना कुछ और अंदर कुछ, ठीक है। ये अंदर जो है सच में आपको ट्रुथ बताना चाहते हैं, सच्चाई बताना चाहते हैं, ठीक है। अभी क्या सच्चाई मैं एग्जैक्टली मैं भी नहीं बता पाऊंगी, ठीक है, लेकिन ये जो बाहर से दिखाते हैं वो गलत है। अब आप देखिएगा अपनी अपनी सिचुएशन में बाहर से क्या शो करते हैं आपको। हो सकता है बहुत ज़्यादा रोमांटिक हो, हो सकता है कि बिल्कुल आपसे डिटैच फील कराते हो, ठीक है। सबके लिए अलग होगी बातें, ठीक है, लेकिन ये अंदर से जो फील करते हैं वो डेफिनेटली अपोजिट अपोजिट होगा।
ठीक है, अंदर से कुछ ऐसा है जो कि ये सच्चाई भी बताना चाहते हैं आपको, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, चाहे अंदर बाहर कुछ भी हो, लेकिन ये सच भी बताना चाहते हैं। ट्रुथ बी टोल्ड, यानी कि कहीं ना कहीं आपको ये सच्ची सच्ची कुछ बात बताना चाहते हैं, ऐसे मुझे इनकी करंट फीलिंग्स लग रही है, यानी कि ये जो है करंटली इस रिश्ते के बारे में इस तरह से सोच रहे हैं। चलिए देखते हैं कि और कार्ड्स। ओके गाइस, तो आज मैं चेक करने वाली हूँ, यस, आप दोनों की फीलिंग्स क्या हैं ये चेक करने वाले हैं। तो सब अब जो मैंने आपकी और इनकी भी जो फीलिंग्स बताई है, एनर्जीज़ को बता दिया रिश्ते को लेकर, अब मैं देखूंगी कि आपके पार्टनर के बारे में, ठीक है। अब आपका next action क्या होगा आप खुद जानते हैं, ठीक है, लेकिन जब सामने वाली तरफ से हमको कुछ क्लियरिटी नहीं मिलती तब तक हम क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं अब मैं जो बताऊंगी वो सारे आपके पार्टनर के बारे में बताऊंगी चीज़ें, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि करंटली आपके सिचुएशन में क्या सोच रहे हैं। करंटली आपकी जो भी सिचुएशन है उसमें आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, उनकी करंट फीलिंग्स को देख रहे हैं, सिचुएशन जो भी हो उसमें क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। थोड़ा सा शफल और कर लेते हैं गाइस। ओके, क्या सोचे हैं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर करंटली सिचुएशन जो भी है रिश्ते में क्या सोच रहे हैं, करंट फीलिंग्स बताइए मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की। ऑल राइट, करंट फीलिंग्स आपके पार्टनर की क्या है? Four of swords, knight of coins, knight of pentacles, okay, the hanged woman, and last one है नाइन ऑफ कप्स। देखिए अब करंट सिचुएशन में क्या सोचे, करंट फीलिंग्स इनकी है nine of cups, sorry eight of cups. ये बहुत ज़्यादा निराश हैं और बहुत ज़्यादा, जैसे कहते हैं ना इनको, जैसे कहते हैं ना किसी बात का बहुत दुख है इनको, ठीक है, अंदर से दुखी हो रहे हैं। डेफिनेटली करंट फीलिंग्स इनकी है कि दुखी हैं, बहुत ज़्यादा निराश हैं कि मैं क्या करूँ, कैसे करूँ, समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये अभी अपने आप को क्या कर रहे हैं, हील करने की कोशिश करें। फोर ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड, यस, किसी बात को लेकर, किसी ऐसी चीज़ को लेकर जहाँ पे इनको दुख महसूस हो रहा है, ये हील कर रहे हैं अपने आप को, ठीक है। शायद हो सकता है अकेले में सो रहे हों, शायद हो सकता है कि इनको जैसे कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा दुख है किसी बात का, लेकिन उसको सहन करके किसी से बोल नहीं रहे, चुपचाप पड़े हैं, ठीक है। इस तरह से अकेले में रखे हैं, आप अकेले में सो रहे हैं, ठीक है, लेकिन मन में यही विचार आ रहे हैं आपके लिए कि जैसे कहते हैं ना कि कुछ भी मैं नहीं कर पा रहा, ठीक है। तो अब जो है कहीं ना कहीं इनकी फीलिंग्स क्या है, नाइट ऑफ कॉइन्स की या नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, ये तैयार खड़े हैं। मुझे ऐसा लगता है कि किसी बात को लेकर आपसे शुरुआत करना चाहते हैं, एक ऐसी शुरुआत जैसे जिसमें इनकी फीलिंग्स बिल्कुल जेन्युइन दिखाई दे रही है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं आपसे शुरुआत के लिए रेडी होना चाहते हैं क्योंकि कुछ चीज़ें हील कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे हैंग्ड वुमेन है, यानी कि अभी आपके साथ इनकी जो सिचुएशन है बिल्कुल पॉज लग रही है मुझे, ठीक है। बातचीत नहीं, या तो बिल्कुल नहीं हो रही या फिर बिल्कुल लेस हो रही है, ठीक है। कहीं ना कहीं आप दूर दूर भी हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। ये दूरियाँ जो है आपकी जो रिलेशनशिप को बढ़ाती जा रही है, मतलब दूर करती जा रही है आप दोनों को, ठीक है। तो ये ऐसे में डेफिनेटली इस पॉज को, यानी कि जो दूरियां हैं, आपसे बातचीत कम हो रही है, फिर बिल्कुल नहीं हो रही, उस चीज़ के अंदर इनमें बदलाव आ रहा है, डेफिनेटली बदल रहे हैं। हैंग्ड वुमेन यानी कि कहीं ना कहीं अपने आप को चेंज करने की कोशिश करें, परिस्थितियों को चेंज करने की कोशिश करें। और नाइन ऑफ कप्स ये डेफिनेटली अपनी डिज़ायर्स को पूरा करने की सोच रहे हैं, ठीक है। तो ये राइट नाइट ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है।
मुझे ऐसा लगता है करंटली ये अपनी कोई डिज़ायर है, आपको अपनी विश फुलफिलमेंट मानते हैं तो उस विश को पूरा करने के लिए इनमें बदलाव आ रहा है और ये बिल्कुल रेडी खड़े हैं, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। हालाँकि निराशा है इनकी एनर्जीज़ में, बट ये अपने आप को हील करके आपके लिए रेडी करें, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। चलिए थोड़े से कार्ड और निकालते हैं, <clears throat> इसको मैं यहाँ रखूँगी, ओके। इनकी मेन एनर्जी है। चलिए देखते हैं और थोड़े से कार्ड, इनका next action आपके लिए क्या हो सकता है, एंजल्स हमें बताएँ। <clears throat> इनके नेक्स्ट इरादे क्या हैं या फिर एक्शन क्या हो सकते हैं आपके बारे में, एंजल्स हमें बताएं इनका next action क्या होगा। next action बताएं यूनिवर्स, एंजल्स हमें बताएं क्या करने वाले हैं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर इस परिस्थिति में, क्या करने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहले नाइट ऑफ कप्स। वाह गाइज, ये सबसे रोमांटिक ऑफर होता है, या एक शुरुआत का एक पॉइंट होता है जहाँ पे कोई इंसान किसी से शुरुआत करने जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे में नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी है, ये देखिए यहाँ पे तो बिल्कुल रेडी खड़े हैं, पर यहाँ पे इनका घोड़ा दौड़ने लगा है, ठीक है। वाह क्या बात है गाइज, ठीक है। मुझे स्टिल ये लग रहा है कि आपको कोई लव ऑफर दे रहा है या फिर आपका कोई बर्थडे है तो उस पर आपको कहीं ना कहीं गिफ्ट मिल सकती है, ठीक है। तो एक लव ऑफर, एक स्टार्ट आपके पास आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है सेवन ऑफ सॉर्ट्स। मुझे ऐसा लगता है कि ये डिसेप्शन की एनर्जी में है, यानी कि कुछ ना कुछ तो आपसे छुपा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट इनका एक्शन क्या होगा, फाइव ऑफ कप्स। बहुत ज़्यादा किसी बात के लिए पछतावा भी कर रहे हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं मायूस हैं, आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हुए नजर आ रहे हैं। इमोशनली ये आपसे शुरुआत करना चाहते हैं पर ये मिस करते हुए नजर आ रहे हैं आपको, ठीक है। क्वीन ऑफ सॉर्ड्स, वो कहीं ना कहीं कोई कंट्रोलर है इनके ऊपर या फिर कोई ना कोई बॉस की प्रवृत्ति में दिखाई दे रहा है, ठीक है। इनकी मदर भी हो सकती है। लिटरली अगर ये मैरिड इंसान नहीं है तो थर्ड पार्टी कोई दिखाई दे रही है इनकी मदर, या फिर अगर ये मैरिड है तो इनकी कोई ना कोई थर्ड पार्टी है जिसको लेकर ये बहुत ज़्यादा कंट्रोल फील करती है, यानी कि उनके दबाव में है कोई। लास्ट कार्ड मैं निकालूंगी एस ऑफ वॉन्ड्स। ये नई शुरुआत के लिए रेडी होना चाहते हैं, कहीं ना कहीं किसी की कंट्रोल से बाहर रहना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे knight of knight of cups की एनर्जी मुझे ये बता रही है कि ये इंसान जो है आपसे शुरुआत करने के लिए डेफिनेटली ये आपसे बात करेंगे। कम्युनिकेशन का कार्ड है एस ऑफ वॉन्ड्स, कहीं ना कहीं वॉन्ड्स की एनर्जी कम्युनिकेशन को बताती है। तो यस, एक नई शुरुआत के लिए एक बातचीत तो आपसे हो सकती है, ठीक है। ये आपको एक लव ऑफर देंगे और आपकी शुरुआत हो जाएगी, ठीक है। जो चीज़ें पॉज पड़ी हुई थी ना आपके साथ वो कंटिन्यू हो जाने की, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है बहुत जल्दी सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, आपको विक्टो विक्ट्री भी मिलेगी इस रिलेशनशिप में, ठीक है। हो सकता है रिलेशनशिप का अभी बहुत ज़्यादा, जैसे कहते हैं ना, क्या सिचुएशन है मुझे पता नहीं है, लेकिन यहाँ सिक्स ऑफ वॉन्ड्स मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपसे बातचीत नहीं हो रही तो उसमें आपको विक्ट्री मिल जाएगी, ठीक है। बहुत जल्दी आपको सिक्स डेज़ में या फिर वन वीक में आपको इनसे बात करना मिलेगा, ठीक है। कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन आप दोनों का ही हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा <clears throat> थोड़ा सा और बताना चाहूँगी गाइज इनके मन की बात, ठीक है। चलिए देखते हैं इनको क्या चीज़ें रोकती है आपके रिलेशनशिप में, ऐसी क्या चीज़ है जो इनको रोकती है। चलिए देखते हैं हम, ओके, क्या चीज़ रोकती है यूनिवर्स हमें बताएं। रिलेशनशिप में ऐसी क्या बात है जो रोकती है आपके पार्टनर को, एंजल्स हमें बताएं। जो गिरेगा हम लेंगे।
क्या चीज़ें रोकती है? ये बहुत सारे कार्ड हैं गाइस, ये इतना नहीं लूँगी मैं, दो चार और लूँगी। ओके इनफ। यहाँ पे देखिए सबसे पहले सीक्रेट का कार्ड आया हमारे पास, ठीक है। तो कुछ सीक्रेट है जिस जो रोकता है, ठीक है। आपका कनेक्शन हो सकता है इन्होंने सबको नहीं बताया, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट फ्यू डेज़ है, जो भी ऑब्स्टिकल आ रहे हैं वो मैं बता रही हूँ। लोनली, ये अपने अपने आप को अकेला फील करते हैं। एक्वेरियस कोई हो सकता है, ठीक है। रेस्ट पोजीशन, यानी कि अब ये अपने आप को रेस्ट की पोजीशन पे मानते हैं, ठीक है। प्रॉब्लम्स अराउंड, यानी कि इनके चारों ओर बहुत सारी प्रॉब्लम्स मुझे नज़र आ रही है जिसके लिए ये अपने आप को रोकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे Virgo, wow guys, Virgo and Aquarius आपकी जोड़ी आ सकती है। एक लास्ट कार्ड और लूँगी गाइज, इसमें से मैं इंट्यूटिवली निकालूंगी ये वाला। इनका लास्ट message क्या है? message मतलब इनका वॉकिंग अवे, ओके। ये एक्चुअली ये वॉकिंग अवे इसलिए भी आ रहा है कि क्या चीज़ें रोकती हैं, ये वॉकआउट नहीं करना चाहते और यही चीज़ें रोकती हैं इनको, ठीक है। कि कुछ भी करने से कहीं ना कहीं आप इनकी ज़िंदगी से नहीं चले जाओ, ये इनसिक्योरिटीज़ हैं इनकी गाइस जो आपके रिलेशनशिप में इनको रोके हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं इनसिक्योर हैं आपके रिलेशनशिप में। चलिए कुछ मैसेजेस देना चाहती हूँ मैं इनके लिए, आपकी आपके बारे में क्या message देना चाहते हैं। तो गाइज़ मेरे पास बहुत सारे कार्ड हैं और ये कार्ड जो है, कार्ड की डेक जो है बहुत ही सिग्निफिकेंट है। इसका एक एक message बहुत मतलब प्योरिटी से मैं बताना चाहूँगी। सबसे पहले ये वाला message है, ये देखिए इस तरह का कार्ड है, बहुत ही प्यारे कार्ड्स हैं। और इसमें क्या लिखा हुआ है चलिए पढ़ लेते हैं। Freedom, okay, there is nothing stopping you, the path is clear if you want it to be, ठीक है। अगर किसी पाथ को आप चाहते हो या किसी रास्ते को या किसी इंसान को चाहते हो तो मतलब आपको रोकने वाला कोई नहीं, यानी कि आपकी फ्रीडम जो है आपके साथ है, ठीक है। दूसरा कार्ड मैं निकालूंगी, इनके दिल की बात क्या है, ये वाला वाइट वाला है और बहुत अच्छा कार्ड है। यहाँ पे सन की ऊर्जा मुझे दिखाई दे रही है, ठीक है। When you pass from this world you take nothing with you but your soul and the memories you have shared with those you love, ठीक है। कहीं ना कहीं जब आप इस वर्ल्ड से यानी कि दुनिया से जाओगे तो कुछ भी अपने साथ नहीं ले जाओगे, लेकिन जो प्यार वाली मेमोरीज़ किसी के साथ होगी वो ज़रूर आपके साथ जाएंगी, ठीक है। तो ये कहना यही चाहते हैं कि आप किसी के साथ अपना प्यार शेयर करो। Last one is this this card और इस पर लिखा है ट्विन फ्लेम। वाओ गाइज, आप इनके ट्विन फ्लेम हो, हो सकता है आपकी इनकी जर्नी है, ठीक है। इनको ये फील होता है, दिल से ये मानते हैं कि आपके साथ सोल टू सोल कनेक्शन है या फिर सोलमेट हो, ट्विन फ्लेम हो, इस तरह का कुछ सोचते हैं। अगर ये नहीं, इन चीज़ों को समझते भी नहीं है तो फिर यस इनको कुछ कनेक्शन आपसे फील होता है। Your passion ignites, यानी कि कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा पैशनेट है आपसे, ठीक है। तो ये थी आज की रीडिंग गाइज, आपको कुछ भी समझ आए ज़रूर बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट रीडिंग में मैं फिर से आपके सामने आऊँगी, यस मेरा वेट कीजिएगा। Thank you so much guys, bye bye.